हेलो गाइस, मैं Suleman consultant pharmacist Drxrabbani channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ बहुत ही पॉपुलर क्रीम है जो फेस पे लगाई जाती है, डार्क स्पॉट्स के लिए और पिंपल्स के लिए भी यूज़ करते हैं, या पिंपल्स के बाद में जो स्पॉट्स आ जाते हैं उसके लिए भी यूज़ करते हैं। तो आ, उस क्रीम का नाम है नो स्कार। इस क्रीम के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, कैसे यूज़ करते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, इसके अंदर क्या क्या साल्ट होंगे, क्या किस किस चीज़ से मिलकर बना होता है और किस साल्ट का क्या काम है, और हमारा चेहरा लाल क्यों हो जाता है और ये कैसे काम करता है और इसका साइड इफ़ेक्ट यूजेस, सारी पूरी फुल डिटेल में जानकारी देंगे। आप भी वीडियो पूरी ही देखिएगा, पूरी देखेंगे तभी आपको इस क्रीम के पूरे फ़ायदे और नुकसान समझ में आएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर भी कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। No scar cream, यानी नो स्कार क्रीम जो होती है, जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है हमारे, नो स्कार, नो का मतलब नहीं, स्कार मतलब जो हमारे ब्लैक स्पॉट्स वगैरह आ जाते हैं वो उसको बोलते हैं स्कार, या धब्बे वगैरह या पिंपल्स के बाद में जो स्कार आते हैं, ब्लैक ब्लैक आ जाते हैं, तो इसलिए इसको नो स्कार नाम दिया। यानी उन चेहरे पे जितने भी स्पॉट्स आ जाते हैं, ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं, उनको हटा देता है, इसलिए कंपनी ने यही सोचे इसका नाम नो स्कार रखा है। और अगर इसकी बात करें तो ये टॉर्क कंपनी बनाती है और इसकी एमआरपी, ये जैसे ये क्रीम है कि नो स्कार क्रीम है, इसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी भी काफ़ी होती है, दो सौ उनचास रुपये की एमआरपी है अभी जो फ़िलहाल ये आ रही है। और इसकी ये जो क्रीम होती है ये तीन साल्ट से मिलके बनी होती है। इसके अंदर तीन साल्ट होते हैं, जैसे हाइड्रोक्विनोन, मोमेटासोन और ट्रेटोनोइन। हाइड्रोक्विनोन जो होता है इसमें दो परसेंट होता है, और मोमेटासोन जो होता है ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट होता है, और ट्रेटोनोइन जो है zero point zero two five percent होता है। अब इसके अंदर ये कंपोजिशन हो गया, तीन साल्ट से मिलके बनी है। और जब ये तीन साल्ट से मिलके बनी है तो इन तीनों का अलग अलग अपना काम होगा। बात करते हैं ये कैसे काम करते हैं तीनों। जैसे इसमें मोमेटासोन होता है, मोमेटासोन क्या एक तरह का स्टेरॉइड है, यानी स्टेरॉइड है, जिस जैसे स्टेरॉइडल मेडिसिन भी होती है इसी तरह ये स्टेरॉइड है, ये फेस पे लगाने वाला क्रीम है, इसमें स्टेरॉइड है। तो ये क्या करता है, स्टेरॉइड क्या हमारे बॉडी में प्रोस्टाग्लैंडिन होता है, उससे केमिकल रिलीज़ होते हैं, कुछ केमिकल्स होते हैं जो हमारे चेहरे को रेड वगैरह, पिगमेंटेशन वगैरह, स्वेलिंग वगैरह करते हैं, उसको ये ब्लॉक कर देते हैं। मोमेटासोन जो है, यानी प्रोस्टाग्लैंडिन से जो केमिकल मैसेंजर हो उसको ब्लॉक कर देता है। जब वो ब्लॉक हो जाएगा तो हमारा चेहरे पे जो ब्लैक स्पॉट्स वगैरह हैं वो रिमूव हो जाएंगे, मेलास्मा वगैरह जैसे हो गया, डार्क स्पॉट्स वो ख़त्म हो जाएंगे। और बात करते हैं इसके अंदर जो दूसरा इसके इसके अंदर जो दूसरा साल्ट है ट्रेटोनोइन। ट्रेटोनोइन क्या विटामिन ए का डेरिवेटिव है, यानी विटामिन ए जो स्किन के लिए बहुत हेल्पफुल है। जैसे हमारी स्किन डेथ हो जाती है, रिन्यू स्किन स्किन को रिन्यू करने के लिए भी बहुत हेल्पफुल है ट्रेटोनोइन।
आइसोट्रेटिनोइन होता है, उसी का डेरिवेटिव है ट्रेटोनाइन, विटामिन ए का। वो क्या करता है, हमारी जो स्किन डेथ हो जाती है उसमें उसे वहाँ पर नई स्किन लाने में मदद करता है। तो ट्रेटोनाइन का काम होता है। इसके अंदर और एक तीसरा साल्ट जो होता है वो हाइड्रोक्विनोन, यानी हाइड्रोक्विनोन जो है वो क्या करता है, हमारे चेहरे पे जो लाइटनिंग करता है, यानी गोरा बनाता है। तो हमारा चेहरा जैसे हम क्रीम लगा रहे हैं तो हमारा चेहरा जो गोरा होता है फिर लाल लाल भी हो जाता है उससे, तो ये गोरा बना देता है। जैसे हम डिलीवरी के बाद में जो चेहरे पे डार्क डार्क स्पॉट्स आ जाते हैं तो उन स्पॉट्स को ये हटा देता है, यानी मेलास्मा टाइप का हो जाता है। तो ये मेलानिन जो होता है हमारी स्किन में मेलानिन होता है जो हमारा जो थोड़ी डार्क स्किन होती है उस मेलानिन को ख़त्म कर देता है, जिससे हमारी गोली स्किन जो गोरी हो जाती है, हमारा फेस जो क्लियर दिखने लगता है, साफ़ दिखने लगता है। अब इसकी इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट है और इसके साइड इफ़ेक्ट की अगर हम बात करें तो बर्निंग हो गया, बर्निंग सेंसेशन मतलब जलन जैसा होएगा, इरिटेशन होगा, खुजली जैसी भी होएगी, रेडनेस भी हो जाएगी और रेडनेस भी हो जाएगी। इसकी बात करें कैसे यूज़ करते हैं, यूजेस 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 क्या है, जैसे मेलास्मा हो गया, डार्क स्पॉट हो गया, उसी के लिए यूज़ होता है। अब इसको यूज़ करने का तरीका क्या है, इसका सबसे अच्छा तरीका रात को सोते टाइम यूज़ करना चाहिए। अगर आप रात को सोते टाइम अगर पूरे चेहरे पर अच्छे से यूज़ करेंगे तो आपके जो रेडनेस भी कम आएगी और स्वेलिंग भी कम आएगी। एट ए बेड टाइम अगर ये यूज़ करें, अगर आप दिन में यूज़ करेंगे लगा के धूप वगैरह में जाएंगे तो आपका चेहरा लाल हो जाएगा, एकदम ऐसे लाल लाल हो जाएगा, आपको बड़ा अजीब सा दिखने लगेगा धूप में। तो ये ऐसे काम करता है। ये मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया नो स्कार के बारे में कैसे ये काम करता है। और मैंने और भी वीडियो बनाई है बहुत, और भी skinlite cream हो गया, मेडिसेलिक क्रीम पे भी बनाई है, अलग अलग टैबलेट्स पे भी बनाई है और हिजामा पे भी बहुत सारी वीडियो बनाई है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, उनको भी आप देख लीजिएगा। होप सब आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम आपके लिए और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाएंगे। जो मैं आने वाले टाइम में जो एक वीडियो बनाऊंगा बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, वो लव ट्रायंगल पर होगी, यानी लव कैसे होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में।